Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel. Guys कैसे हैं आप सभी लोग? I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे हैं। गाइस अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूँगी कि सब्सक्राइब करें इस चैनल को। गाइस एक जनरल कलेक्टिव और Timeless reading है, जितना रेजोनेट करे उतना ही रखिएगा। एंड ये reading married, unmarried, male, female सभी ज़ोडिएक साइंस के लिए भी। ओके, स्टार्ट करेंगे आपकी रीडिंग बिना देर किए हुए। देखते हैं कि आपके पार्टनर क्या सोच रहे हैं, यूनिवर्स आपको क्या गाइड करना चाहते हैं। Okay, please guide me angels. मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं, क्या सोच रहे हैं अभी वो। यहाँ पर सबसे पहले ए लेटर दिखा है, ठीक है, आपके पार्टनर का नाम ए से स्टार्ट हो सकता है। यहाँ पर आपके जो पर्सन है इनके, इनको लेकर एक मैसेज मिल रहा है कि सबसे पहले तो ये जो है आपकी कनेक्शन की जो बात मैं कर रही हूँ यहाँ पे, आ, आपके जो पर्सन है वो आपके कनेक्शन में एक चीज़ यहाँ पर देख रहे हैं कि you know आप इस पर्सन के लिए कितने ज़्यादा अवेलेबल हैं, ठीक है। आ, मतलब you know आपका जो पर्सन है वो इस वक्त में आपके कनेक्शन में एनालाइज कर रहा है कि आप इस पर्सन के लिए कितने अवेलेबल रहते हैं हर वक्त, हर समय, किस तरीके से आप इस पर्सन के लिए अवेलेबल रहते हैं जब इन्हें आपकी ज़रूरत होती है, ठीक है। पहला मैसेज यहाँ पर ये पर्सन ये भी कहने की कोशिश कर रहे हैं कि आपके साथ और दूसरों के साथ एक पर ये पर्सन जो है वो एक you know एक तरीके से आ, हम इसको ऐसे कह सकते हैं कि अन्याय टाइप का करते हैं। आपकी तरफ ये पर्सन सारी नेगेटिविटी को देखते हैं और दूसरों की तरफ सारी पॉजिटिविटी को देखते हैं। यानी जब बात आती है आपकी तो ये पर्सन ये देखते हैं कि कमियां कितनी हैं, और जब बात आती है दूसरों की तो ये पर्सन ये देखते हैं कि अच्छा ये कितनी है। यहाँ पर ये पर्सन अपने आप को ना एक तरीके से ऐसे देख रहे हैं कि ये चीज़ गलत है इस पर्सन के अंदर, ठीक है। यहाँ पर ना इस पर्सन की एनर्जी में एक चीज़ नज़र आ रही है कि हमेशा आपकी तरफ जब भी देखते हैं तो ये नहीं देखते हैं कि आप में कितनी अच्छाई है, आप में you know कितना आपके अंदर कितने गुण हैं, ठीक है। ये देखने की कोशिश करते हैं कि कितनी कमियां आपके अंदर हैं, ठीक है, मतलब नेगेटिव पर फोकस, ठीक है। ऐसा मुझे ऐसा लगता है कि आप इस पर्सन से ईजिली कंट्रोल हुए हो पास्ट में, इस वजह से इस पर्सन ने आपके अंदर हमेशा नेगेटिविटी को देखने की कोशिश की है, आपकी पॉजिटिविटी को देखने की इस पर्सन ने कोशिश नहीं की है, या फिर मतलब आ, देखना ही नहीं चाहते हैं, ठीक है। तो इस वजह से यहाँ पर ही मैसेज निकल कर आ रहा है कि कंट्रोल हो गया आप इस पर्सन से पास्ट में, कंट्रोल किया इस पर्सन ने आपको, तो कहीं ना कहीं आप हमेशा आप में ये पर्सन कमियां गिनाते रहे कि आपके अंदर ये कमी है, ये कमी है, ये कमी है, ठीक है। अच्छाइयाँ इस पर्सन ने देखी नहीं, या फिर देखी तो उनको पता होते हुए भी इग्नोर कर दी। ओके, यहाँ पर आपके पर्सन जो हैं वो इस तरीके से बोलते हुए नजर आ रहे हैं कि जिसकी आप कदर नहीं करते उसको यूनिवर्स छीन ही लेता है, ठीक है। आपके पर्सन को ये चीज़ रियलाइज़ करवाई यूनिवर्स ने कि अगर आप कदर नहीं करेंगे ना तो हम, हम किसी भी व्यक्ति को आप कंट्रोल करके नहीं रख सकते, हम उसको रुलाएंगे कितना भी, उसको कुछ भी करेंगे, लेकिन तुम्हारे साथ तो नहीं रहने देंगे, तुम्हारे ईगो को तो हम बढ़ने नहीं देंगे। अ, कुल मिला के ये कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है, लाइक, अ, आप यूनिवर्स से शिकायत कर रहे हो कि आपने मेरे पार्टनर से मुझे सेपरेट कर दिया, ठीक है, और यूनिवर्स आपसे कह रहे हैं कि आप वेटिंग में रहो, ठीक है, और अपना इनर वर्क करो। एंड आपके पर्सन जो हैं वो ये कह रहे हैं कि, अ, you know, मतलब स्टार्टिंग में उनको ये था कि कोई दिक्कत नहीं है, वो आपसे अलग रह सकते हैं, लेकिन अब आपके पर्सन डिमांड कर रहे हैं तो यूनिवर्स कह रहा है क्यों, जिस चीज़ की तुम्हें कदर नहीं है उसके साथ तुम्हें क्यों रहना है, ठीक है, कोई दिक्कत, कोई मतलब ज़रूरत नहीं है, ठीक है, अ, ऐसे व्यक्ति के साथ रहने की जिसे तुम अपने साथ रखना चाहते हो और फिर उसका यूज़ करना चाहते हो, तुम उसकी वैल्यू नहीं समझ रहे हो, ठीक है। आपने एक यहाँ पर, अ, यूनिवर्स का लॉ पढ़ा है या नहीं, लेकिन मैं आपको बता देती हूँ, यूनिवर्स का एक लॉ है कि आप, अ, you know ज़्यादातर ज़्यादा समय वहाँ नहीं रह सकते जहाँ पर आपकी वैल्यू नहीं है, ठीक है। आप बहुत कम समय तक, या फिर हम ये कहें कि कर्मा के तहत ही आप एक ऐसी जगह पर रह सकते हैं जहाँ पर आपकी वैल्यू नहीं हो रही है और आप फिर भी बने हुए हैं, ठीक है। जिस वक्त आपका कोई कर्मा नहीं है, जिस वक्त यूनिवर्स देख लेगा कि ये कुछ अच्छा डिजर्व करता है या फिर इसका वाइब्रेशन एनर्जी लेवल मैच नहीं हो रहा, ऑटोमेटिक सेपरेशन क्रिएट करता है, ठीक है। यूनिवर्स वो ऑटोमेटिक आप दोनों के बीच में वो एनर्जी का डिफरेंस जब भी आएगा <clears throat> separation create हो जाएगा। तो यहाँ पर ये चीज़ मेरे को नज़र आ रही है। तो ऐसे ही कुछ यूनिवर्स इस पर्सन से बोलने की कोशिश कर रहे हैं, क्यों चाहिए, क्यों करना है डिमांड, क्या करना है तुम्हें, तुम तो अपने आप में बहुत बड़े इंसान हो, ठीक है। सो, अ, हमेशा तुमने ये देखा है कि कमियाँ कितनी हैं, तो तुम कमियाँ गिनो बैठकर आराम से उंगलियों पे, और कोई ज़रूरत नहीं है तुम्हें उस इंसान के पास जाने की, ठीक है। इस तरीके का ट्रीटमेंट कुछ लोगों के पार्टनर को यूनिवर्स दे रहा है, ओके। अगेन यहाँ पर माँ काली की एनर्जी है। गाइज आपने मेरा सेकंड वाला चैनल अगर सब्सक्राइब नहीं करा है तो मैं रिक्वेस्ट करूँगी उस चैनल को आप सब्सक्राइब करें। आप उस चैनल के वीडियोस को देख सकते हैं, आपको काफ़ी ज़्यादा उस, उस चैनल पर भी आपको काफ़ी ज़्यादा नॉलेज मिल सकती है, ठीक है, जिससे आपकी हीलिंग हो सकती है। यहाँ पर माँ काली की एनर्जी आ रही है एंड, uh, यस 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 यहाँ पर आपके जो पर्सन है इनको ना मतलब ये समझाया जा रहा है कि आप यहाँ पर देखिए क्या है ना, ये, ये जो मैसेज आ रहा है कुछ ऐसा आ रहा है कि ये जो दुनिया है वो मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है। कौन है? मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, ठीक है, जहाँ पर भी हम रहते हैं हर तरफ आप देखेंगे तो यहाँ पुरुष प्रधान समाज बोला गया है।
तो यहाँ पर होता क्या है कि यहाँ पर ये नहीं ये नहीं कहा जाता कि लड़का ऐसा होना चाहिए, वैसा होना चाहिए, ये होना चाहिए। आप देखिए हर जगह ये देखा जाता है लड़की ऐसी होनी चाहिए, हमको लड़की ऐसी चाहिए, लड़की लड़की लड़की, हर जगह मतलब पूरा जैसे you know हर चीज़ का जो सिस्टम संभालने का काम है वो लड़कियाँ करें, और कुछ गलत हो जाए तो लड़कियों की गलती, आ, कुछ वैसा हो जाए तो लड़कियाँ ही ख़राब हैं, मतलब हर चीज़ में एक तरीके से यहाँ पर देखिए, मैं वैसे रीडिंग जेंडर बेस्ड होती है, लेकिन यहाँ पर फीमेल एनर्जी के लिए मैसेज आ रहा है। <clears throat> ठीक है, तो यहाँ पर उन लोगों के पार्टनर के लिए स्पेशली मैसेज आ रहा है जो आपको काफ़ी ज़्यादा कंट्रोल करके अपने हाथ में रख रहे थे एंड you know आप साथ में भी थे, आप उनकी हेल्प भी कर रहे थे और आप कहीं ना कहीं उनके कर्म भी काट रहे थे। ठीक है, एक एक बहुत अच्छी चीज़ बताती हूँ, शायद आपको मालूम नहीं है, इस मैसेज को फिर कंटिन्यू करेंगे। जब आप किसी के साथ, फॉर एग्जांपल आप हस्बैंड वाइफ हैं, ठीक है, स्पेशली उन्हीं के लिए मैसेज है, आप लोग हस्बैंड वाइफ हैं और आप दोनों कनेक्शन में हैं, ठीक है। अब आप दोनों क्या कर रहे हैं कि आप दोनों एनर्जीज को एक्सचेंज करते हैं, मेंटल लेवल पर, इमोशनल लेवल पर, ऑल्सो फिजिकल लेवल पर, ठीक है। तो इसीलिए मना किया जाता है कि आपको आप मल्टीपल you know physical connection ना बनाएं, कारण कि आ, क्या होता है जब आप एनर्जी को एक्सचेंज कर रहे होते हैं तो आप सामने वाले की जो भी नेगेटिव ऊर्जा है वो आपके चक्रास में आ रही होती है, क्योंकि जब आप कनेक्शन बना रहे हैं किसी व्यक्ति के साथ, ठीक है, लाइक फिजिकल कनेक्शन, तो आप उस व्यक्ति की जो भी नेगेटिव एनर्जीज है वो आपके चक्रास में आ रही है और ब्लॉक कर रही है आपके चक्रास को, ठीक है। तो वहाँ पर आपको और हीलिंग करनी पड़ेगी, ठीक है। इसलिए कहते हैं ना हस्बैंड और वाइफ जब शादी कर लेते हैं उनके कर्म एक हो जाते हैं, ठीक है, और फिर वो दोनों एक दूसरे के कर्म भी काटते हैं। तो इसीलिए मना किया जाता है कि आप मल्टीपल इस तरीके के कनेक्शन में ना जाएं और सात्विकता को फॉलो करें, ठीक है। स्पेशली आपको ये चीज़ स्पिरिचुअलिटी में सुनने को मिलती है। तो वो वाली एनर्जी है यहाँ पर कि आप इस पर्सन से, अगर आप मैरिड हैं ऑलरेडी, तो आप इस पर्सन के साथ ऑलरेडी इनके भी शायद कर्मा कटवा रहे थे, क्योंकि गलती तो ये भी कर रहे थे, गलती ये कर रहे थे, ऑल्सो जो लेसन्स हैं वो आपको भी मिल रहे थे, ठीक है। कर्मा आप भी काट रहे थे क्योंकि आप एनर्जी एक्सचेंज कर रहे हो अपने पार्टनर के साथ। तो वो एनर्जी यहाँ पर निकल कर आ रही कि आपके पर्सन आपकी कद्र भी नहीं कर रहे थे और आप इनडायरेक्ट वे में उनके लिए इतना काम भी कर रहे थे। आपकी ऊर्जा, आपकी पाक ऊर्जा, आपकी बेसिकली पॉजिटिव एनर्जी इतना काम भी आपके पार्टनर के लिए कर रही थी। तो यहाँ पर जो यूनिवर्स ने आपका सेपरेशन डाला है वो बिल्कुल सही डाला है और आपसे कहा है कि अब आप अकेले अपनी ऊर्जा का स्तर बढ़ाएं, क्योंकि ये पर्सन को बिल्कुल भी आपकी पास्ट में कदर नहीं हुई है, ऐसा एंजल्स मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं और ये पर्सन खुद भी ऐसा ही मैसेज दे रहे हैं, ठीक है। क्योंकि यहाँ पर ऐसा मैसेज निकल कर आ रही है कि माँ काली की एनर्जी, जो मैंने अभी आपको बोला कि आपके पार्टनर को ये बताया जा रहा है कि आप शक्ति को यूज़ करते हैं जबकि वो आपकी पावर होनी चाहिए। जैसे आ, हम जब भी एग्जाम्पल लेते हैं भगवान का, कोई भी राधा कृष्ण हो, सीताराम हो या फिर शिव शक्ति हो, तो हम ये कहते हैं कि जो भी शक्ति होती है वो पावर होती है आपकी, ठीक है। आप उसका यूज़ करने लग जाते हो। आप अगर अपने गॉड्स, वो जो भी भगवान है उनको देखोगे तो आपको एक चीज़ रियलाइज़ होगी कि उन्होंने उनका सम्मान किया और कहीं ना कहीं उनको सबसे आगे रखा, ठीक है, उनको एक पावर की तरह अपने साथ में रखा कि उनका बल है, ठीक है। लेकिन आज का जो टाइम है, जिसे हम कहते हैं कि मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी है, या फिर ये लोग क्या करना चाहते हैं, ये यूज़ करना चाहते हैं पावर का, ठीक है। <laughs> मतलब ये पावर तो मानते ही नहीं हैं और इनडायरेक्ट वे में यूज़ करते हैं। तो उस चीज़ के लिए एंजल्स जैसे यहाँ पर इस पर्सन को एक तरीके से आप समझ गए होंगे लर्निंग, ठीक है। यहाँ पर आ, मुझे ग्रीन तारा माँ नज़र आई हैं। कुछ कोई लोग आ, उनका मंत्र चैंट कर रहे हैं यहाँ पे, ठीक है, मैनिफेस्टेशन के लिए अगर कर रहे हैं तो कमेंट सेक्शन में लिखिएगा। तारा मंत्र जो होता है, ठीक है, माँ तारा का जो मंत्र है वो शायद आप चैंट कर रहे हैं, ठीक है, ऐसा मेरे को यहाँ पर मैसेज मिल रहा है। यहाँ पर मुझे माँ काली की एनर्जी दोबारा दिखाई दी। मुझे ऐसा लगता है कि आपके पार्टनर को सीधा सीधा बोला जा रहा है कि अब आप किसी भी तरीके की कोई भी गलत एनर्जी के साथ ना तो सामने वाले की लाइफ में जा सकते, ना ही आप उसे कोई भी गलत एनर्जी सेंड कर सकते हैं, अदरवाइज इसका जो you know result है वो सही नहीं आएगा। इस तरीके का मैसेज मिल रहा है मेरे को। नहीं कि अगर आपके पर्सन की ये हरकत रहती है कि गलती करने के बाद आपको आपके ऊपर ब्लेम डाल जाते हैं, या आप ही को चार बातें बोल जाते हैं, आपकी सारी गल, गलती निकाल जाते हैं, या आपको परेशान करके चले जाते हैं, इस तरह की चीज़ें अगर करते हैं तो यहाँ पर स्पेशल मैसेज है कि रोक लगाई गई है। ओके, इस पर्सन को ऐसे ड्रीम्स आ रहे हैं आई थिंक कि ऊंचाई से गिर रहे हैं, ठीक है। <laughs> इस तरीके के ड्रीम्स इस पर्सन को बहुत ज़्यादा आ रहे हैं और एक अलग प्रकार का डर इस पर्सन के अंदर मुझे फील हो रहा है। लेट्स सी गाइस आपके पार्टनर के कार्ड्स क्या बोलते हैं। प्लीज़ गाइड कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके पार्टनर्स की करंट एनर्जीज क्या हैं। ओके डियर डियर डियर, यहाँ पर कार्ड्स देखिए आप, एक कार्ड आ रहा है फोर ऑफ वॉन्ड्स का, एक है एम्प्रेस का, एक है एम्परर का, two of pentacles, king of wands, queen of swords. Four of wands को क्लैरिफाई कर रहा है एम्परर। इट मीन्स कि आपके पर्सन को इस तरीके के मैसेजेस मिल रहे हैं कि आपके लाइ-, आपकी लाइफ में शादी के प्रपोजल्स आ रहे हैं, ठीक है। स्पिरिचुअल जर्नी में आपको अपने आप को लिमिट नहीं करना होता, ये नहीं मानना होता कि आपकी एज इतनी हो गई तो आप मैरिज नहीं हो सकती है या ऐसा नहीं हो सकता है या वैसा नहीं हो सकता है, ठीक है। यहाँ पर मेरे को ऐसा नज़र आ रहा है कि आपकी तरफ मैरिज प्रपोजल आ रहे हैं, ऐसा आपका पार्टनर सोच रहा है, ठीक है। भले ही आप मैरिड हो इस पर्सन से या ना हो, ये मैटर नहीं करता है, क्योंकि, अ, देखिए सबके लिए इस लाइफ टाइम में यूनिवर्स ने कुछ ना कुछ सोच के रखा होता है। तो अगर आप किसी चीज़ की कदर नहीं करते हैं तो यूनिवर्स उसके लिए कुछ और प्लान करके उसको आगे निकाल देता है। तो यहाँ पर आपके पार्टनर कुछ ऐसा ही सोच रहे हैं। दूसरी चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आती है which two of pentacles card, uh, empress के नीचे। जब मैंने एम्प्रेस को क्लैरिफाई किया तो यहाँ पर टू ऑफ पेंटिकल्स आया है। यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपके पर्सन जो हैं, अ, वो मतलब यहाँ पर जगलिंग की सिचुएशन है, यहाँ पर एम्प्रेस भी है और क्वीन ऑफ शॉर्ट्स भी है। यहाँ पर ये मैसेज निकल कर आ रहा है कि आपके पार्टनर किसी दो चीज़ में आज भी जगल कर रहे हैं, ठीक है। अम, देखिए जब यूनिवर्स देख लेता है कि आपका पार्टनर आपकी कदर नहीं कर रहा है या फिर कुछ भी ऐसा है, तो वो यहाँ पर थर्ड पार्टी मैनिफेस्ट हो जाती है कनेक्शन में हंड्रेड परसेंट तरीके से, क्योंकि आपके बीच में सेपरेशन डालना है और यू नो आपके पार्टनर को उस, उस इंसान की, अ, मतलब आपकी बेसिकली सही कद्र और कोई नहीं वही समझा सकता है, वो भी जो, जो थर्ड पार्टी होती है वही बता सकती है कि एक अच्छे इंसान में और एक, एक, एक ऐसे ही इंसान में डिफरेंस क्या होता है। ओके, तो यहाँ पर किंग ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी आ रही है जो ये चीज़ दिखाने की कोशिश कर रही है आपके जो पार्टनर हैं वो इस वक्त में आपकी तरफ देख रहे हैं, ठीक है, मतलब वो आपकी तरफ देख रहे हैं।
लेकिन एक अगर आप ये कहेंगे कि डिसीजन की बात है तो यहाँ पर कुछ जगलिंग की सिचुएशन है, ठीक है। यहाँ पर दो सिचुएशन में ये पर्सन जगल कर रहे हैं। अ, यहाँ पर ये पर्सन इमोशनल भी है, ऑल्सो अट्रैक्टिव भी आपकी तरफ, मतलब आपको अट्रैक्टिव भी मान रहे हैं और काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टेड भी आपकी तरफ नज़र आ रहे हैं, ठीक है। और सबसे ज़्यादा इस पर्सन के दिमाग में जो चल रहा है वो है आपकी मैरिज को लेकर। सिस्टम इस पर्सन के दिमाग में फिट हुआ है कि क्या हो रहा है, क्या हो रहा है, क्योंकि ये कंटिन्यूस मैसेज निकल कर आ रहा है मैरिज का, मतलब मैरिज का एक मैसेज निकल कर आ रहा है, आपके पार्टनर ये ऐसा सोचने की कोशिश कर रहे हैं। ऑल्सो यहाँ पर मैसेज आ रहा है, जनवरी से मैंने आपसे बोला था कि 2024 से कुछ कार्मिक रिलेशनशिप खत्म हो जाएंगे, ठीक है। तो वो चीज़ भी यहाँ पर है कि, अ, आपके जो पार्टनर है I think वो इस रिलेशनशिप में आने वाले समय में एक फैसला ज़रूर बनाएंगे, क्योंकि यहाँ पर यूनिवर्स इस पर्सन को इस तरीके की सिचुएशन दिए हुए है कि आपके पर्सन को सेटिस्फाइड होने नहीं दिया जा रहा है। आप देख सकते हैं कि किंग ऑफ वॉन्ड्स किस तरीके से एम्प्रेस की तरफ देख रहे हैं। तो यहाँ पर क्लियर मैसेज निकल कर आ रही है कि आपके पार्टनर को माइंड से क्लियर नहीं हुआ, आ, मतलब, अ, माइंड से क्लियर होने नहीं दिया जा रहा है कि आप मतलब एक तरीके से कहीं और सेटिस्फाइड आपको नहीं होने देंगे, ठीक है। आपको यहीं पर चीज़ों को क्लियर करना होगा। अगर ये पर्सन मेडिटेशन करते हैं 21 डेज भी अगर ये मॉर्निंग में मेडिटेशन कर लेते हैं, इनकी इंट्यूशन पावर इतनी स्ट्रांग हो जाएगी कि ये सामने खड़े इंसान को पहचान सकते हैं कि ये इनका परफेक्ट मैच है भी या नहीं, ये इनके लिए बना है भी या नहीं, ठीक है। ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। हम्म, चलिए कुछ कार्ड्स क्लैरिफाई करते हैं। Please angels queen of swords को क्लैरिफाई कीजिए। ओके, एंजल्स मैसेज दे रहे हैं कि यहाँ पर, अ, आज के दिन में भी कुछ लोगों की लाइफ में वो टाइमिंग स्टार्ट हो चुका है जब थर्ड पार्टी को रिलीज होना है। ठीक है, देखिए सबकी लाइफ में उनके रिलीज होने का टाइमिंग अलग-अलग होगा, ठीक है। लेकिन यहाँ पर आज के दिन में मैसेज निकल कर आया कि आपका जो पार्टनर है किंग ऑफ वॉन्ड्स वो आप ही की तरफ देख रहा है, ठीक है, और वो देख रहा है कि आपको कोई आपका परफेक्ट मैच मिल रहा है मैरिज के लिए। तो यहाँ पर अगर आप लोगों के कनेक्शन में कोई है तीसरा इंसान, तो यहाँ पर व्हील ऑफ फॉर्चून का कार्ड है। एक तो ये पर्सन अपना कर्मा काट रहे हैं आप इस व्यक्ति के साथ, दूसरा यहाँ पर जो टाइम है वो कहीं ना कहीं ऐसा शुरू हो रहा है जहाँ पर इस पर्सन का आपके पार्टनर की लाइफ से रिलीज होने का टाइम आ गया है, ठीक है। यहाँ पर ये एनर्जी मिल रही है, ठीक है। देखते हैं किंग ऑफ वॉन्ड्स क्यों आया है। यस, ये पर्सन एक रिस्क लेंगे, यहाँ पर लीप ऑफ फेथ की एनर्जी है, ऑल्सो यहाँ पर एस ऑफ वॉन्ड्स की एनर्जी, न्यू बिगिनिंग है डेफिनेटली, क्योंकि ये पर्सन अगर आपकी तरफ देख रहे हैं और एस ऑफ वॉन्ड्स ने क्लैरिफाई करा है, इट मीन्स इस पर्सन के दिमाग में न्यू बिगिनिंग चल रही है। एम्परर क्यों आया है?
ओके, एम्परर कार्ड आया है, उसको क्लैरिफाई कर रहा है king of cups. Okay okay okay. हम्म, कहीं ना कहीं, अम, ऐसा हो सकता है गाइस कि आपका जो पार्टनर है वो, अम, आपको इस तरीके से दिखाने की कोशिश कर रहा है कि उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है, ठीक है, या फिर वो इस तरीके से शो कर रहा है, हालांकि उसके दिमाग में क्या चल रहा है कि वो आपके लिए, आपको लेकर काफ़ी इमोशनल है, ठीक है, लेकिन वो आपको क्या ऐसा शो कर रहा है, ऐसा शो कर रहा है कि उसे कोई फ़र्क नहीं पड़ रहा है आप किसके साथ जा रहे हैं, मतलब आपको प्रिटेंड कर रहे हैं कि उन्हें कोई मतलब नहीं है, लेकिन सच बात तो ये है कि काफ़ी इमोशनल है इस वक्त में आपको लेकर, ठीक है, ये मैसेज मिल रहा है। ओके, देखते हैं एंजल गाइडेंस क्या है। अगर ये पर्सन हेल्प लेना चाहते हैं तो एंजल्स इस पर्सन को ऐसा गाइड कर रहे हैं कि आप फ्रेंड्स की हेल्प ले सकते हैं। Ask for and accept support from others, ठीक है। अगर आपसे सिचुएशन हैंडल नहीं हो रही तो आप एंजल से हेल्प ले सकते हैं। अगर आपके पार्टनर को नहीं मालूम तो अपने फ्रेंड्स के साथ भी हेल्प ले सकते हैं। अ, मुझे ऐसा लगता है कि आप लोगों के कनेक्शन में यहाँ पर फ्लर्ट का मैसेज आ रहा है। अ, देखिए यहाँ पर कुछ ऐसा मैसेज निकल कर आ रहा है, एंजल्स इस पर्सन को ऐसा मैसेज देने की कोशिश कर रहे हैं कि अगर आपने ये आपकी लाइफ में जो कुछ भी हो रहा है ये इसी वजह से हो रहा है कि पास्ट में जो आपने यू नो, अ, इतने लोगों के साथ फ्लर्ट किया या फिर आपने अपनी एनर्जीज को बैलेंस नहीं रखा, अपनी चीज़ों को ठीक से, ठीक तरीके से नहीं रखा, इस वजह से इतनी सारी चीज़ें यहाँ पर आपके साथ हो रही हैं, ठीक है। मतलब फ्लर्टी नेचर रहा है आपके पार्टनर का, ठीक है। तो ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है, मतलब इस पर्सन को बेसिकली इस पर्सन की गलती रियलाइज़ करवाई जा रही है और अभी भी कहा जा रहा है कि अगर सही समय है आप चाहें तो लोगों की हेल्प लेकर चीज़ों को ठीक कर सकते हैं, अदरवाइज़ फिर जाएगी बात तो जाएगी आपके हाथ से, ऐसा कुछ यहाँ पर मैसेज है, ठीक है। मतलब बेसिकली एंजल्स इस पर्सन से ये कहने की कोशिश कर रहे हैं कि या तो आप चीज़ों को सही समय पर ठीक कर लो या फिर आपके हाथ से सिचुएशन ही निकल जाएगी। ओके सो गाइज आपसे कितना रीडिंग रेजोनेट करती है कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। वीडियो पसंद आए तो please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.